हेलो फ्रेंज वेलकम तू माई चैनल इस वीडियो में बहुत ही प्यारा सा और बहुत ही बड़ा सा थालकोस बताने वाली हूँ देखिए इसकी साइस कितना बड़ा है इसको मैंने स्पेसली छट पूजा के लिए बनाया है बिहार में छट पूजा बहुत ही फेमस है तो उसी अमड़ा से dominate करें हे नब इसका चैसान पूरा लेंफल इसका पूरण यहां पर 58 cm 68 cm है भी यह पूरा थालकोस आप चाहे तो इस से भी बड़ा बना साथों लेकि नर्मली इतना ही हम चाहिए छाहिए होता है कि इतना पर टोपलीff कि यसाते हैं अगर आपको इस भाटे का भी जरूरत हो तो आप इस ते बड़ा भी बना सकते हम हूं इसे मैंने दो क्रॉलर में बना रखden AMY 10 अज़ी वी बसंद दो कि अच्टे है और इसकी क्रोच क्रोच है 1.60MM को बिस्क्राइब का के इस इसमें टोटल हम आठ चैन बनाएंगे, आठ चैन बनाके पहले वाले चैन में इसको जॉइंट कर लेंगे, एक सरकल बना लेंगे, फिर एक, दो, तीन, तीन चैन बनाएंगे और इस सरकल से हम डबल क्रॉसिया बनाएंगे, एक और एक चैन माला दो हो गए, ये तीन, चार, इ बना के दिखाती हूँ देखिए मैंने इसमें टोटल 24 डबल क्रॉस लिए बना लिया अब इसके बाद हम यहां पर इसको धर्ड वाले चैन में ज्वाइन कर लेंगे हमारा यह फर्स्ट डाउन कम्प्रीट हो गया देखिए तब पर्फेक्ट के सबकल बना हुआ है देखिए यहां पर ज्वाइन कर लिया अब इसके बाद फिर तीन चैन बनाएंगे एक दू तीन तीन चैन बनाके फिर एक चैन और बनाएंगे और इसके नेक्स्ट वाले चैन में एक डबल क्रॉस यह बना लेंगे यहां पर बना लिया इसके बाद एक चैन बनाएंगे फिर इसके नेक्स्ट वाले चैन में एक डबल क्रॉस यह बनाएंगे हमें चैन नीचे इसकितने ही करना है एक चैन बनाएंगे फिर इसके नेक्स्ट वाले चैन में एक डबल क्रॉस यह बनाएंगे फिर एक चैन बनाएंगे और यह पूरा बना के दिखाती हूँ, देखिए, पूरा राउंड कम्प्लीट कर लिया, हमारा सेकंड राउंड कम्प्लीट हो गया, इसके बाद हम एक चैन बना के इसको यहाँ पर लास्ट वाले चैन में जॉइन्ट कर लेंगे, कर लिया जॉइन्ट, इसके बाद फिर एक, दो तील चार पांच पांच चाण बनाएंगे एक डबल उनी सिर्फ पांच तुद अबनाएंगे यहां पर यहां प्र रंपर बनाएंगे और फिर दो चैन बनाइगे और फिर इसके नेक्स होले में district बना लेंगे Maadевой इसे करके हमें ये पूरा राउंड बना रहा है पहले बाले ना कर लेंगे और फिर यहाँ पर एक सिंगल प्रॉसे बना देंग 대RY UK दो 93 टीन वनाैंगे और नेष्ट वाले में सिंगल क्रॉसे से जॉइन कर देंगे फिर तीन चैन बनाएंगे और फिर यहाँव भुलत कॉशऑ से जॉइन कर लेंगे ऐसे करके हमें घूल कि धे के पूरे आएज बाता है ए कि आ बाता है शसी दो कर वहाँक है अधित की जाइन की सेस्क लगें संबरायोफ न इंगल यह इस कि देज पूरा बना लिए अब ईस के बाद हैं यहां पे तीन चैन बना के और इसको यहां पर सिंगल प्रॉसेस को जोइन पर लेंगे, फिर सिंगल प्रॉसेस को जोइन पर लेंगे, ऐसे करके हम तीन राउन बनाएंगे, चार चार चैन बनाके, तुम्हें यह तीन राउन बनाके दिखाती हूँ, बना लिया, यह तीन राउन हमने चार चार चैन में बना लिया अब इसके बाद हम यहां पर पांच चेन बनाएंगे पांच चेन बनाएंगे फिर ऐसे हम ज्यादी वल शैन बनाएंगे यहां पर जॉइन करेंगे फिर पांच चैन बनाएंगे और फिर इसे सिंगल क्रॉस है से यहां पर जोइन करेंगे ऐसे करके हम दो लाइन बनाएंगे और फिर एक लाइन बनाएंगे जिसमें हम छे चैन बनाएंगे सेव हमें ऐसे ही बनाते जाना है तो मैं यहां पर जितना हमें जाली वाला लाइन चा साथ, आर्ट, आर्ट लाइन हमने हीते टॉटल्स में बनाया है, हम इसके बाद tutorial 8 में लाइनं the outcome अब इसके बाद हम इसमें धागा को बांध के कुछ लेगे और ॉइट वला धागय यहाँ पर utिल्ट करें है किसी एक में भी इसको जॉइन कर लेंगे. जॉइन करने के बाद तीन न बनाएंगे. 1 2 3 तीन न बनाके इसके बाद 3 डबल ठ्रॉस या बनाएंगे और एक चैन वालता मिला के 4 हो जाएगा. देखिए 1 2 3 4 4 डबल ठ्रॉस या हो गया. इसके बाद चैन बनाएंगे हम यह पर तीन चैन बनाएंगे एक दो तीन तीन चैन बनाया और इसके फिर नेक्स्ट वाले में फिर चार डबल प्राउस यह बनाएंगे एक दो तीन चार चार बना लिया फिर तीन चैन बनाएंगे कि HAIR को और पिर इसके नेक्स्ट फाले में । चार डबल क्रोष करेंगे एक दो कि तीन चार चार बना लिया फिर तीन चैन बनाएंगे और फिर चार डबल क्रोस यह बनाएंगे ऐसे करके हम इस पूरे लाइन को बनाना है और इसे बनाने में बहुत कम टाइम लगेगा अब यह तो छट में एक-दो-तीन दियन टाइम है आप अब इसे बनाना शुरू करोगे आराम से बना लोगे चट्पुझा तक तो यह फोरा लॉब्र बना कर दिखाते हो भोगे no तो पुर 12 रावन बनालिये अभर इसके बाद हम फिर तीन चैन बनां की और यहां पे इसको चार रडबल क्रोसे बनाएंगे एक दो तीन चार बना लिया अब फिर तीन जेन बनाएंगे एक दो तीन जेन बनाया और फिर अब इसकी बीच में नेक्स्ट वारें की बीच में फिर से चार टीन चारड क्राशिय बनाया , फिर तीन चर्ड काट बनाता है एक टीन चारड कुश स्काल प्रसी हम चाहें ओकर से लुदने 4 दो çाहें, पिर तीन चर्ड बनाएंगे अब ऐसे ही करके यह में पूरे लाइन को बनाता है पूरा लाइन बना के दिखाती हूँ देखिए पूरा लाइन बना लिया अब इसके बाद हमें क्या करना है फिर लास्ट में तीन चैन बना के इसको यहां पर जोइंट करेंगे सिंगल क्रॉस यह से पिर यहां पर यहां पर अगले वाले चेन में सीlike से बनाएंगे और इसके बीच में सींगे बनांगे यह बना लियां इसके पर तीम यहां चायं बनाएंगे आपर यहां पर starts the may यहां पर चार डबल क्रोस यह सों बता कि गई एक सी को आपनाएं इसके बनाा है इसके बाद हम धा गारखता ना है आप पहले दू जान बनाना है्झी समयप और फीर दो और पेट जो सी सिडात कि पड़ेंगें एक, दो, तीन, चार, चार बना लिया, फिर दो चैन बनाएंगे और फिर इन दोनों को पपड़के एक सिंगल प्रॉसिया से यहाँ पे इसको बांद लेंगे, फिर दो चैन बनाएंगे और फिर यहाँ पे जो चार टबल प्रॉसिया है उनकी फीच में चार टबल प्रॉसिया बना लेंगे एक, दो, तीन, चार ये चार बना लिया अब फिर दो चैन बनाएंगे और फिर इस सिंगल क्रॉस जर्श से दुर्श को बांध लेंगे और फिर एक, दो, दो-चैन बनाएंगे और फिर इन 4 डबल क्रोश ये बनाएंगे इक दो तिन चार फिर दो चेट और फिर इन दोनों को सिंगल क्रोश से से बंद लेंगे फिर दो चेट बनाएंगे ऐसा ही करके हम इस पूरे राunड को बनाएंगे कि हमारा इस रावन भी यह design complete होते जा रहे हैं किता प्यारा लग रहे हैं अब ऐसे करके độ पूरा बनाना आं पूरा बनाके लिए धिशक्तास से चेंटी उर्टी कर लेकितना पर प्रुंट होगा है जो है ऑung नादना शुरू करेंगी आप यहां पर लास्ट में दो चैन बनाके और यहां पर तीसरे वाले चैन में सिंगल क्रॉस्य से इसको जॉइंट कर लेंगे पर फिर यहां पर 1 सिंगल क्रॉस बनाएंगे और फिर दोनों के बीच में 11 क्रॉस बनाएंगे बनादिया अब इसके बाद चार चेन बनाएंगे तीन बनाएंगे और यहां पर अब 6 double cross है बनाएंगे नीचे 4 double cross है था तीन लाइन में अब यहां पर जो अब नेक्ट तीन लाइन होगा उसमें हम 6 double cross है बनाएंगे एक दो तीन चार पाँच छे डबल क्रास्य बना लिया अब इसके बाद फिर तीन चैन बनाएंगे एक, दो, तीन, तीन चैन बनाया और फिर इसके नेक्स वाले डिजाइन में फिर से हम इन चारों के बीच वाले में फिर से छे डबल क्रॉसे बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पाट, छे, छे डबल क्रॉसे बनाया और फिर तीन, यहां पे तीन चैन बनाके और फिर इसके नेक्स्ट वाले डिजाइन में फिर से बीच में हम छे डबल प्रोसे बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पाथ, छे, छे बना लिया, फिर तीन चेन बनाएंगे अब ऐसे ही करके हम इस पूरे राउंड को बनाना है और आगे वाले राउंड भी हमें अब जिस हमें चार-चार वाले यह फ्लावर कम्प्रीट के तो ना चार डबल क्रोसे वाला है अब यहां पे 6 के बीच में 3-3, 3-3, 3-3, ऐसे करके बनाएंगे और फिर इसके उपर हम ऐसे ही बनाते जाएंगे जब यह 3 राउंड कम्प्रीट हो जाएगा यह वाला उसके बाद हम चौथे वाले में फिर 8-8 का करेंगे अगर आपको थोड़ा बड़ा और चाहिए तो आप यहां पे इसके बाद 10 का कर सकते हैं यह हमारा तीन का एक फ्लावर बन रहा है तीन के बाद हमें यहां पे डबल क्रोसे जो है वो दो-दो इंक्रीज कर देना है तो यह देखिए बना लिया अहां तक अब इसके बाद हम लास्ट में दो चैन बना के इसको यहां पे सिंगल क्रोसे से जोइन कर लेंगे यहां से जोइन करके धागा को कट कर लेंगे कर लिया कट अब हम इसके बाद हम फिर से दूसरा कलर यह लगाएंगे इसको हम फिर से यहां पर बनाएंगे तो यहां पर हम पहले सिंगल क्रोश से जॉइन करेंगे एक डबल क्रोश के छोड़ के कर्या जुआंगे इसके बाद चैन बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पान, छे, छे चेन बनाएंगे और फिर यहाँ पर एक डबल क्रॉस दिये इस साइट छोड़के दूसरे वाले में सिंगल क्रॉस से इसको जोइन कर लेंगे ऐसे फिर छे चेन बनाएंगे छे चेन बनाएंगे और फिर इसके नेच्ट वाले जो डिजाइन है उसमें हम फिर एक डबल क्रॉस यह छोड़के सिंगल क्रॉस से जोइन कर लेंगे फिर छे चेन बनाएंगे और फिर यहाँ पर लास्ट से एक छोड़के दूसरे वाले में सिंगल क्रॉस से जोइन कर कि ऐसी करके हमें में इस पूरे लाइन को बनाना है division फिर फिर ना लिखतिर खेफीड कि पूरा लाइन बना लिय handicap है कि देखिए कि इसी बनाना अब फिर यहां परेखिस के लिख स्पुर्ण करतें के जहां से हमत्राइब कि इसकी उपद्स पर हम single नब के स्ग्रोड से बनाएंगे और सoppin विलकुराइल इसके बाद शिक्ही से मिछ इंग्ग संग्राइंगे के यहां जा कि सिंग्राइस बिला बनाएंगे टेशां इसके बाद इसके लपर quality कर से बनाएंगे अब ऐसे ही करके हम इस राउंड को कंप्लेट करना है और इसके बाद साथ चैन का बनाएंगे तीन राउंड और फिर दो राउंड बनाएंगे आठ चैन का और जब यह बन जाएगा तो फिर यह वला डिजाइन हम उसके उपर बना लेंगे तो मैं थोड़ा सा और बना के इसकी और यहां पर यहां पर एट पर आपं पड़ा को अपर मैंने दो रॉंड अपर यह आज जाली वाला पर कर सकते है क्था-चांच के खुली आज़ा है यह जाली वला बनाया तीनो लाइन यह छेचे चैन का है छेचे चैन का यह बनाया इसके बाद जो है उस पर मैंने सोलर चैन बनाया जालर बनाने के लिए यहां से देखिए यह सोलर चैन बनाया और एक को स्किप करके दूसरे वाले में सिंगल क्रोसे से ज्वाइन कर दिया फि गोटी सिंपल है जालड बनाना पी तो यहां पे यह तो ज्वाइंट है ही अब इसके बाद हम यहां पर आछ चेन बनाएंगे आठ चेन बना के और यहां से एक बनाएंगे अर्थे वाले चैन से ही धागा को थोड़ा लंबा करेंगे बार फार्त भाले झें से 5 फार फार दगे को प्राउसी थे तीन हो गए 4 पांच ले लिया अब यहां से उन्को बना लेंगे और फिर रृच चैन बनाएंगे यहां से चुरु नहीं से ज्ञें करेंगे और फिर वी इसको स्टेंगल कृशियाशे। पांध लेंगे फिर आठ चैन बनाएंगे एक दो तीन चार पांध छे साथ आठ आठ चैन बनाया अब नेक्स्ट वाले के बीच में इसको सिंगल क्रोसे से ज्वाइन कर लेंगे यह देखिए किता सिंपल है जालर बनाना भी ऐसे ही यहां पर और बनेगा आठ चैन बनाएंग दागा को थोड़ा लंबा खीचेंगे और पांच बड़ दागे को निकालेंगे निकाल दिया और इसके बाद यहां पर एक साथ इंको बना लेंगे फिर चार चैन बनाएंगे और जहां से हमने शुरू किया था वहीं पर इसको सिंगल क्रोसे से ज्वाइन कर लेंगे फिर यहां पर सिंगल क्रोसे से इसको बांध लेंगे और फिर लास्ट में आर्ट चैन बनाएंगे और फिर यहां पर जो लास्ट में एक बचा हुआ था यहां पर सिंगल क्रोसे से इसको ज्वाइन कर लेंगे अब हमारा यह थालपूस कंप्लीट है इसके बाद हम इसको यहां के बांगे लेंगे कि बांग लिए देखे कितना प्यारा लग रहा है इसका गलर वे प्यारा है आप चाहे तो अपने पसंद के लगर यहां पर यूज कर सकते हैं और इसको और भी बड़ा बना सकते हैं सेम इसी पैटर्ण से I hope आपको ये थालपोस बहुत पसंद आया होगा अगर पसंद आयो तो लाइक जरूर करना और नए डिजाइन के लिए चैनल सब्सक्राइब करें